हेलो फ्रेंड्स, आज हम Haryana gk में करने जा रहे हैं हरियाणा के kund और तालाब। हरियाणा के kund में सबसे पहले हम करने जा रहे हैं सूरज kund। सूरज kund कहाँ पर स्थित है? फरीदाबाद में। इसका निर्माण कब हुआ था और किसने करवाया था? सबसे पहले हो जाएगा निर्माण कौन से वंश में हुआ था? तोमर वंश में। तोमर वंश में किसने करवाया था? राजा अनंगपाल द्वितीय ने। कौन से टाइम पे करवाया था, क्या टाइम पीरियड था? एक हज़ार इक्यावन से एक हज़ार इक्यासी के बीच में राजा अनंगपाल सेकंड जो द्वितीय था उसका पीरियड था, तो वो पूछ लिया जाता है, तो ये बता दिया जाएगा। और शताब्दी में पूछा जाता है तो कौन सी शताब्दी हो जाएगी? ग्यारहवीं शताब्दी। इसकी आकृति किसके जैसे है? सूरज kund की आकृति पूछ ली जाए किसके आकार की तरह सूरज kund बना हुआ है? सूर्य के आकार की तरह, सूर्य के जैसी इसकी आकृति है। इसे सूर्य की झील भी कहा जाता है। अब पूछ लिया जाए हरियाणा के kund है उसमें सूर्य की झील किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? सूर्य kund। सूर्य की झील किसे कहा जाता है? सूरज kund को। यह कहाँ पर है? N H two and N H forty four. Mayur झील इसके पास स्थित है। पूछ ली जाए कि सूरज kund के पास कौन सी झील स्थित है? मयूर झील। मयूर झील के पास हरियाणा का कौन सा सूरज kund बना हुआ है? तो पूछ बस सूरज kund। सूर्यदेव के मंदिर के अवशेष भी हमें सूरज kund से मिले हैं। अब सूर्य, अब जो सूरज kund है उसका एरिया कितना है? एरिया कितना है? फोर्टी हेक्टेयर। अब एक हेक्टेयर में कितना हो जाता है? Two point four seven one एकड़, मतलब नाइन्टी नाइन एकड़ में बना हुआ है। अब पूछ लिया जाए अंतर्राष्ट्रीय सूरज kund शिल्प मेला कब लगता है, तो कब लगता है? वो हर साल, हर वर्ष फरवरी में लगता है, फैब में लगता है। दो हज़ार बीस में जो सूरज kund मो-, मेला हुआ था वो कौन सा था? चौंतीसवां। और उसकी थीम स्टेट कौन सी थी? एचपी, हिमाचल प्रदेश। और दो हज़ार इक्कीस में, में कौन सा नंबर का मेला हुआ सूरज kund का? पैंतीसवां। थीम स्टेट कौन सी थी? राजस्थान। अब दूसरा हमारा kund आता है सोहना kund। सोहना kund कहाँ पर स्थित है? सोहना शहर में। सोहना शहर कहाँ पर स्थित है? गुरुग्राम में। गुरुग्राम, इसे पहले गुरुग्राम को पहले क्या कहा जाता था? गुड़गांव। इसका नाम गुरुग्राम क्यों रखा गया? गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर। अब इसकी खोज कब की गई और किसने की? इसकी खोज की गई है चतुर्भुज नाम के बंजोर ने। अब पूछ ली जाएगी सोना kund की खो-, जो है खोज किसने की है? चतुर्भुज नाम के बंजोर ने। अब इसका टाइम पीरियड पूछ लिया जाए कब किया तो 900 साल पहले। अब इसका कोई भी आइडिया नहीं है अभी कब हुई थी, तो इसलिए लगभग बोल दिया कि लगभग 900 साल पहले। अब सोहना कुंड प्रसिद्ध किसके लिए है? गर्म पानी के लिए, कि यहाँ पर गर्म पानी होता है। अब इसे क्या कहा जाता है? गर्म पानी का चश्मा भी कहा जाता है। अब पूछ लिया जाए कि गर्म पानी का चश्मा किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? सोहना कुंड को। गर्म पानी की झील किसे कहा जाता है? सोहना कुंड को। प्राकृतिक झील भी कहा जाता है। प्राकृतिक झील क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये नेचुरल तरीके से ही इस कुंड का पानी गर्म होता है, तो इसी वजह से इसको हम प्राकृतिक झील भी कहते हैं। इसके पानी के में नहाने से, जो सूरज कुंड है, सॉरी सोहना कुंड है, जो इसके पानी में नहाने से क्या है, चर्म रोग ठीक हो जाता है। अब पूछ लिया जाएगा कि चर्म रोग ठीक करने के लिए कौन से कुंड के पानी से स्नान किया जाता है, तो सोहना कुंड। अब इसके पानी में जो चर्म रोग ठीक होते हैं, इसके पानी में पाया क्या जाता है, तो क्या पाया जाता है? एक तो गंधक, जिसको हम सल्फर भी कहते हैं, और खनिज लवण पाए जाते हैं। इसके पानी में गंधक व खनिज लवण पाए जाते हैं। ये कहाँ पर स्थित हो गया? अरावली की पहाड़ियों में। तीसरा कुंड कौन सा है हमारा? नवग्रह कुंड। नवग्रह कुंड कहाँ पर स्थित है? कैथल में। कैथल में है। अब इसका निर्माण किसने करवाया? पांडवों के द्वारा। पांडवों के द्वारा करवाया गया। अगर ऑप्शन में पांडव नहीं दिखा रखा, नाम दिखा रखे हैं भीम, युधिष्ठिर, कर्ण, अर्जुन, नकुल, तो उसमें से हमारा क्या हो जाएगा? युधिष्ठिर ने करवाया। अगर ऑप्शन में पांडवों है तो पांडव को हम प्रेफर कर देंगे, अगर पांडव नहीं है तो हम युधिष्ठिर को प्रेफर करेंगे। इन ग्रह कुंडों के कारण ही क्या, इन जो ये नवग्रह कुंड बना हुआ है उसी के कारण कैथल को क्या है, छोटी काशी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? छोटी काशी। हथीनी कुंड। हथीनी कुंड कहाँ पर स्थित है? हथीनी कुंड हमारे हरियाणा में यमुना नगर में स्थित है। ये इसे ताजे वाला भी कहा जाता है। अब यह कुंड फेमस किसके लिए है, प्रसिद्ध किसके लिए है? मछली उत्पादन के लिए। इसको अब पूछ लिया जाए मछली उत्पादन के लिए कौन सा कुंड प्रसिद्ध है? हथीनी कुंड। मछुआरों का स्वर्ग किसे कहा जाता है? हथीनी कुंड को। अब ये उसके अलावा हमारा फिफ्थ नंबर का कुंड कौन सा है? सूर्य कुंड। सूर्य कुंड कहाँ पर है हमारा? बिलासपुर के पास। इस कुंड के पानी में, इस कुंड को प्रेफर क्यों किया जाता है? इसमें स्नान करना चाहिए। इस कुंड के पानी में जो स्नान करने से क्या है, निसंतान जो महिलाएं होती हैं उनको संतान की प्राप्ति हो जाती है। अंजनी कुंड लास्ट कुंड है ये हमारा अंतिम कुंड।
अंजनी कुंड कौन सा है हमारा? कहाँ पर स्थित है? होडल शहर में। होडल शहर के बुलवाना गांव में। बुलवाना गांव कहाँ पर स्थित है? पलवल में। अब ये पूछ लिया जाए कि चमेली वन में कौन सा कुंड है पाया जाता है तो अंजनी कुंड। अंजनी कुंड कौन से वनों में पाया जाता है तो चमेली वन में। इस कुंड का संबंध किससे है? एक तो हनुमान जी से और एक श्री कृष्ण जी से। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी वीडियो प्राप्त कर सकें।